कि इंडिया गठबंदन को 295 प्लस सीट्स मिल रही है, बीजे पी को 220 के करीब सीट्स मिल रही है और एंडिये जो बीजे पी का गठबंदन है उन्हें 235 के करीब सीट्स मिल रही है तो इंडिया गठबंदन अपने दम पे स्थिर और मजबूत सरकार बनाने की दिशा में बढ़ रहा है तो चार थारी को डिसाइड होगा जैराम रमेज ने कहा है कि इस पर लिए पूरी जिंदगी भी जेल में रहना पड़े मंजूर है कि इंडिया गठबंदन को 295 प्लस सीट्स मिल रही है बीजेपी को 220 के करीब सीट्स मिल रही है और एंडिये जो बीजेपी का गठबंदन है उन्हें 235 के करीब सीट्स मिल रही है तो इंडिया गठबंदन अपने दम पे स्थिर और मजबूत सरकार बनाने की दिशा में बढ़ रहा है कि इंडिया गठबंदन को 295 प्लस सीट्स मिल रही है इंडिया गठबंदन आपने दम पे स्थिर और मजबूत सरकार बनाने की दिशा में बढ़ रहा है पूरी जिंदगी भी जेल में रहना पड़े मंजूर है